Hello friends, welcome back to Modulation. मेरा नाम है रजनीश और आप सभी का स्वागत है हमारे इस नए सेगमेंट में जिसका नाम है Concept Talk. तो इसमें मैं आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स के बारे में बताऊंगा, ठीक है। I will try कि वीडियो शॉर्ट हो ताकि आपको चीजें अच्छे समझ में भी आ जाए, शॉर्ट में समझ में आए और आपके एग्जाम के लिए जो हेल्पफुल हो। तो आज हम जो बात करने वाले हैं, we are going to talk about the basic structure of the Indian constitution. Basic structure के बारे में आज हम जानेंगे कि ये कॉन्सेप्ट है क्या, कहाँ से आया और क्या-क्या चीजें इसमें जो है अभी इन्वॉल्व है, ठीक है, क्या-क्या चीजें हैं जो कि बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर आती हैं। तो चलिए देखते हैं बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में। सबसे जरूरी चीज, what is basic structure. तो ये बेसिक स्ट्रक्चर जो है ना, 1973 में एक केस हुआ था, Kesavananda Bharati versus state of Kerala case, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है। अगर इंडियन हिस्ट्री में मैं बात करूं जो सबसे इंपॉर्टेंट केस है तो वो यही है, केशवानंदा भारती। ये एक धर्मगुरु थे, Kesavananda Bharati versus state of Kerala, ये एक केस है। और ये क्या है कि पार्लियामेंट, देखिए कुछ लैंड रिफॉर्म्स को लेके मैं बहुत ज्यादा बैकग्राउंड में नहीं जाऊंगा because चीजें बहुत ज्यादा आपके लिए टफ हो जाएंगी, तो मैं इसको सिंपल रखता हूं। लैंड रिफॉर्म्स को लेके जो है कुछ चीजें हुई थी, कुछ आप, जो है सरकार ने नाइन्थ शेड्यूल लाया था जिसमें वो जो भी लॉज ला रहे थे उसको अम, उस जो भी अमेंडमेंट कर रहे थे या जो भी लॉज नाइन्थ शेड्यूल में डाल रहे थे, that was free from judicial review, judiciary उसको रिव्यू नहीं कर सकती थी। ये ऐसा प्रपा-, जो है प्रपोज किया गया था। तो केशवानंदा भारती केस में क्या हुआ कि ये एक तरह से इसने जो अमेंडिंग पावर है पार्लियामेंट का उस पे एक जो है ना रोक लगाई कि आप जो है हर कुछ जो है अमेंड नहीं कर सकते हो। Article 368 of the Indian constitution talks about amendment, याद रखेंगे इस चीज को, this is important. Article 368 talks about amendment. इस केस में ये 13 जज बेंच था, सबसे बड़ा जज बेंच अगर कोई हुआ है किसी केस में तो यही केस था, Kesavananda Bharati versus state of Kerala case, ठीक है। तो इसमें 13 जज थे सुप्रीम कोर्ट के जिन्होंने इसको वर्डिक्ट दिया था और उसमें यह बताया गया था कि पार्लियामेंट जो है, इसके पहले पार्लियामेंट कुछ भी अमेंड कर रही थी, अब से पार्लियामेंट अभी से 1973 में जो है इस केस, ये केस हुआ था 24 अप्रैल 1973 को, इसका जजमेंट आया, बोला गया कि अब से पार्लियामेंट हर चीज को अमेंड नहीं कर सकती है because there is a principle which is called the basic structure, कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसके कुछ बेसिक स्ट्रक्चर है। जैसे एक घर है, घर में पिलर्स होते हैं ना, पिलर्स हटा दोगे तो घर गिर जाएगा, सीधी सी बात है। उसी तरह हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ पिलर्स हैं जिनको बेसिक स्ट्रक्चर कहा जाएगा कि अगर इनको हटा दिया गया तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा नहीं रह जाएगा, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन पूरा ही ना बदला जाए, इसीलिए जुडिशरी ने एक प्रपाउंड किया थियरी बेसिक स्ट्रक्चर, और उन्होंने बोला आप हर एक चीज को अमेंड करिए लेकिन जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको अमेंड नहीं किया जा सकता है।
It will remain as it is, इसको नहीं छुआ जा सकता है, ठीक है। और ये वर्ड बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, याद रखेंगे, this word basic structure is not in the constitution. जैसे जो वर्ड है बजट, आर्टिकल 112, ये भी बजट जो टर्म है ये कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, उसको एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहते हैं। उसी तरह बेसिक स्ट्रक्चर वर्ड कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, सीधी सी बात है। तो जो ये बेसिक स्ट्रक्चर है ये कहां से निकला? केशवानंद भारती केस से। और बाकी जितने केसेस हुए ना, मिनर्वा मिल्स केस एटसेट्रा, बहुत सारे केसेस हुए, उसमें कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने, एपेक्स कोर्ट ने ये जजमेंट्स में बताई कि क्या-क्या चीजें बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर इंक्लूडेड हैं, अलग-अलग प्रोनाउंसमेंट से। एक लिस्ट कोई बना हुआ नहीं है कि यहाँ पे ये सारी चीजें जो है कॉन्स्टिट्यूशन में बेसिक स्ट्रक्चर है, ये ऐसा नहीं है। अलग-अलग जजमेंट्स के थ्रू सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को पढ़ाई और बहुत सारी चीजों को बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर जोड़ते गए। कुछ चीजें जो बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर आती हैं वो है supremacy of the constitution, constitution is supreme, sovereign democratic and republican nature of the Indian polity. आप जब प्रियम्बल पढ़ोगे तो ये आपको वर्ड्स मिलते हैं ना, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a socialist secular sovereign democratic republic. तो ये जो है, ये नेचर जो है इंडियन पॉलिटी का, इसको नहीं बदला जा सकता है, because these are the basic structure of the Indian constitution. Secular character of the constitution, उसको नहीं बदल सकते आप। जो पावर सेपरेशन है लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बीच, इसको नहीं चेंज कर सकते आप। फेडरल कैरेक्टर, फेडरल कैरेक्टर बोले तो कॉन्स्टिट्यूशन ने बताया है कि अलग-अलग लेवल्स हैं, central government, state government, third tier, Panchayati Raj या म्युनिसिपैलिटीज, ये तीनों आपस में मिलजुल के काम करते हैं, इसी को फेडरल कैरेक्टर बोलते हैं। ऐसा स्टेट गवर्नमेंट नहीं कर सकती यूनियन जो है सेंट्रल गवर्नमेंट कि हर स्टेट को तोड़ दे और पूरा अपना ही राज कर ले, वो नहीं कर सकते हैं। और भी बहुत सारी चीजें हैं, judicial review is one of them. अब सीधी सी बात है, जुडिशरी कोई चीज प्रोनाउंस कर रही है तो वो अपनी भी तो ध्यान, अपने चीजों के बारे में तो ध्यान रखेगा, अपने राइट्स को तो ध्यान में रखेगा। तो judicial review is the basic structure कि आप कुछ भी करेंगे हम रिव्यू कर सकते हैं, सीधी सी बात है। जुडिशियल रिव्यू का मतलब पार्लियामेंट ने कोई लॉ पास करा, अब उसको चैलेंज किया जा सकता है कि ये सही है कि नहीं, और सुप्रीम कोर्ट उसको रिव्यू कर सकती है, तो दैट इज जुडिशियल रिव्यू। तो ये सारी चीजें जो है जो आपके बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर आती हैं, rule of law, free parliamentary system, free and fair election, independence of judiciary, principle of equality, ये सारी चीजें अलग-अलग केसेस के थ्रू सुप्रीम कोर्ट ने प्रोनाउंस की कि ये सब बेसिक स्ट्रक्चर के पार्ट है। तो this was all about basic structure. जितना आपको जरूरी है मैंने आपको बता दिया। केशवानंद भारती केस को याद रखेंगे, जहां से ये बेसिक स्ट्रक्चर का डॉक्ट्रिन आया 24 अप्रैल 1973। ठीक है, आई होप आपको ये चीज समझ आई होगी। आपके एग्जाम के लिए इससे ज्यादा कुछ भी जरूरी नहीं है। Thank you for watching this video. Please like, subscribe and share this video as much as you can. Comment box में कमेंट करें जो भी चीज़ें आपको प्रॉब्लम हो रही है, जो चीज़ें समझ नहीं आ रही है। विल ट्राई कि हम आपको चीज़ों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करें, एक और वीडियो बना दें उस चीज़ पे। साथ में आप लोग मॉड्यूलेशन 2.0 ऐप को डाउनलोड करें, वहाँ आपको CUET के कोर्स के बारे में जानकारी मिल जाएगी। We have curated a special course design only for the students of CUET. हमने आपको ही फोकस में रख के एक अच्छे से कोर्स बनाया जिसमें हर एक चीज that you need is provided there and you won't need any book after that. आप उसको कोर्स को लोगे, कोर्स को अच्छे से पढ़ाई करोगे, रिवाइज करोगे, कोई और बुक की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं nine zero one five seven eight one triple nine पे। साथ में मॉड्यूलेशन CUET 2024 आप टेलीग्राम चैनल पे सर्च करोगे तो आपको एक चैनल मिल जाएगा जहां आप ज्वाइन करोगे तो हम रेगुलर अपडेट्स देते हैं। साथ में हमारे कम्युनिटी पोस्ट पे जो एमसीक्यूज है उनको आंसर करें, ट्राई करें, क्योंकि एमसीक्यूज आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो I hope everything is clear. तो मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Till then take care and keep on revising things.